देश में लोगडाउन का चौथा चरण शुरू हो चुका है 18 मही से पहले राचों की सरकार द्वारा लोगडाउन 4 के नियम फायदे बता दिये जाएंगे देश में लोगडाउन का तीसरा चरण 4 में से शुरू हुआ था वही पहला चरण 25 मार्च को दूसरा चरण 15 अपरैल से शुरू हुआ था COVID-19 का इलाज ढूंडने के लिए दुनिया भर के देश लगे हुए हैं और इसका वेक्सीन बनाने की तयारी की जा रही है लेकिन इससे लोग लोगडाउन के चलते हैं एक ऐसी चीज है जो काफी अच्छी हुई है और वो है भारत का बनियादी स्वास्थ धाचा जिससे लोगडाउन की परिस्थिती ने मजबूत बनाने का मौका दिया हमारी से मकाबले के लिए स्वास्त तयारियां काफी महत्वपूर्ण है और इनके लिए इन्हें मजबूत किया जाना भी काफी जरूरी होता है साथी सही व्यवस्था करना भी बहुत जरूरी है हम आपको बताते हैं कि हमारी तैयारियां कैसे इस तर पर पहुची है और अब हमें आगे जाकर किस इस तर तक जाने के जरूरत है पिछले दिनों हमने हमारी स्थिती को पहले से काफी बहतर किया है लेकिन ये सिर्फ एक पढ़ाव है जिस पर हम पहुचे हैं अभी हमारी मंजल बहुत दूर है और इस मंजल तक पहुचना हमारी मजबूरी भी है और जरूरत भी फिलहाल मौजूदा स्वास से स्थितियों को देखें तो अब तक 7740 बैड समर्बत अस्पताल तयार है 6,56,779 बैड आइसोलेशन के लिए तयार है 9,99,442 अक्सीजन सपोर्ट बैड तयार है वहीं 34,076 आइसियू बैड है वही 5,230 रेलवे कोच को उप्योग कर निकाय के रूप में तयार किया गया है अभी तक 19,398 वेंटिलेटर उपलब्ध हैं और 75,000 के करीब वेंटिलेटर की मांग की गई है में सरकाय द्वारा 7,884 वेंटिलेटर का आदेश दिया गया है और उनमें से 7,000 के करीब घरेलू निर्माताओं से लिए जाएंगे इस से 2,13,500 किट के ओर्डर दिये गए है और इनमें से 1,37,500 किट प्राप्त हो गई है इस किट के अलावे एक और महतवपून चीज है वो है पीपी किट जो की कोरोना मरीजों की सेवा में लगे डॉक्टरों नर्सिस और अनिमेडिकल स्टाफ के साथ साथ पुलिस करमचारियो सफाई करमचारियों के लिए भी आवशक है क्योंकि उन्हें कोरोना से सरक्षित रखने के लिए इन किट की काफी जरुवत पड़ रही है अब तक 2 करोड पीपी किट की मांग की गई है इस मांग को देखते हुए 2 करोड से जादा किट का ओर्डर दिया गया है और इनमें स से अब तक 1,777,700 किट प्राप्त हो गई है देश में अकसर देखा जाता है कि ऑक्सिजन सिलेंडर की कमी के चलते कई लोग दम तोड़ देते हैं लेकिन अभी के स्थिति में 4,38,000 ऑक्सिजन सिलेंडर उपलब्ध है वहीं 1,03,000 ऑक्सिजन सिलेंडर का आदेश दिया गया जिनमें से 60,000 ऑक्सिजन सिलेंडर प्राप्त हो गए है ये वो कुछ आकड़े हैं जो हमने आपके सामने रखे इसके तुरू हम आपको देश में मौझूद स्वास्त सिति और परिस्ति के बारे में बताने का प्रयास कर रहे हैं सरकार आपकी सुरक्षा का पूरा ध्यान र देख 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